हेलो डियर फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल net jrf adda में। फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ASSISTANT PROFESSOR के न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में, जो कि CENTRAL UNIVERSITY OF KARNATAKA से आउट हुई है। कर्नाटक यूनिवर्सिटी जो कि 2009 में इस्टेब्लिश की गई थी और फ्रेंड्स इस रिक्रूटमेंट की जो आने की डेट है वो 22 दिसंबर है। तो फ्रेंड्स चलिए इसके एडवर्टाइजमेंट को हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड्स जो इस एप्लीकेशन को ऑनलाइन फिल करने का जो आपका तरीका है वो सी यू चैनल पोर्टल के द्वारा आप कर सकते हैं इस लिंक पर जा कर के। और फ्रेंड्स जो ये सी यू चैनल पोर्टल का लिंक दिया गया है वो यूजीसी ने रिक्रूटमेंट सिस्टम के लिए यूनिफाइड किया था। और उसके साथ साथ फ्रेंड्स जो आपका पे स्ट्रक्चर है, तो pay structure friends seven salary commission के अकॉर्डिंग जी ओ आई यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या फिर यूजीसी के अकॉर्डिंग सैलरी में संशोधन के अधीन है। और फ्रेंड्स जो आपका ASSISTANT PROFESSOR का एकेडमिक पे लेवल है वो टेन है। और इसमें तो डिफरेंट यूनिवर्सिटी की पोस्टिंग है, जैसे कि हिस्ट्री एंड आर्कियोलॉजी में वन पोस्ट है, फिजिक्स में वन पोस्ट है, और फिर है जैसे कि कंप्यूटर साइंस है तो कंप्यूटर साइंस में वन पोस्ट है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में वन पोस्ट है, साइकोलॉजी यूजी में वन पोस्ट है, साइकोलॉजी में टू पोस्ट है, लॉ में टू पोस्ट है, मैथमेटिक्स में टू पोस्ट है, सोशल वर्क में वन पोस्ट है, जियोलॉजी में वन पोस्ट है, बिजनेस स्टडीज में वन पोस्ट है, इकोनॉमिक्स में टू पोस्ट है। इस तरह फ्रेंड्स आपके टोटल सिक्सटीन पोस्ट, पोस्ट हैं। और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इसमें कई पोस्ट ऐसे हैं कई कैटेगरी में जहाँ की स्टार मार्क का लगा है। तो फ्रेंड्स जो आपका ये स्टार मार्क का लगा है इसका मतलब है लाइन वैकेंसीज, और लाइन वैकेंसीज ऐसी वैकेंसीज होती हैं जो कि टेम्प्रोरी वैकेंसीज होती हैं, यानी कि वो परमानेंट वैकेंसी नहीं होती हैं। तो आपको इस तरह जॉब से कभी भी आउट कर सकते हैं। तो चलिए इसकी क्वालिफिकेशन की बात करें तो फ्रेंड्स इसमें मैनेजमेंट, बिजनेस स्टडीज और इंजीनियरिंग को छोड़कर आपके सभी सब्जेक्ट का क्वालिफिकेशन सेम है, यानी कि आपका मास्टर डिग्री विथ 55% होना चाहिए और उसमें ग्रेडिंग सिस्टम फॉलो होना चाहिए आपके मास्टर डिग्री में। और उसके साथ साथ आपका नेट क्वालिफाइड होना चाहिए या फिर पीएचडी होना चाहिए। और फ्रेंड्स यदि कैंडिडेट ने दोनों किए हो यानी कि पीएचडी के साथ साथ नेट भी क्वालिफाइड है तो उसको कुछ छूट दी जाएगी। और उसके साथ साथ फ्रेंड्स जो आपका पीएचडी होना चाहिए वो रेगुलेशन 2009 या फिर 2016 के अकॉर्डिंग होना चाहिए। और जो आपका पीएचडी डिग्री होना चाहिए फ्रेंड्स वो आपका रेगुलर मोड में होना चाहिए। और उसके साथ साथ फ्रेंड्स जो आपका पीएचडी का थीसिस होना चाहिए वो कम से कम टू एक्सटर्नल एग्जामिनर द्वारा इवेलुएट किया जाना चाहिए और आपके पीएचडी का एक ओपन वाइवा वाइस कंडक्ट किया जाना चाहिए। और कैंडिडेट्स ने पीएचडी में मिनिमम यानी कम से कम दो रिसर्च पेपर पब्लिश किए हों फ्रेंड्स। और उसके साथ साथ है फ्रेंड्स यदि कैंडिडेट्स ने यूजीसी, सीएसआईआर या उसके किसी समान एजेंसी द्वारा प्रायोजित सेमिनारों में अपने पीएचडी वर्क के बेस पर कम से कम टू रिसर्च पेपर प्रेजेंट किए हों। और फ्रेंड्स नोट में दिया है कि ऐसे सब्जेक्ट में पीजी प्रोग्राम के लिए भी नेट की आवश्यकता नहीं होगी जिनके लिए यूजीसी सीएसआईआर द्वारा नेट आयोजित नहीं किया जाता है, यानी कि इसमें नेट कभी आयोजित ही नहीं किया जाता है। और इसके अलावा फ्रेंड्स यदि कैंडिडेट ने इस क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं किया है तो आपके लिए नेक्स्ट ऑप्शन है कि यदि आपने अपना पीएचडी डिग्री किसी फॉरेन यूनिवर्सिटी से किया है तो वो यूनिवर्सिटी 501 यूनिवर्सिटी के रैंकिंग में से निम्न में से किसी एक को फॉलो करती हो, जैसे कि क्वेकरेली साइमंड्स या फिर the Times higher education, the academic ranking of world universities of the Shanghai Jiaotong university Shanghai, तो भी आप इसके लिए वैलिड होंगे। और उसके साथ साथ फ्रेंड्स जो आपका नेक्स्ट सब्जेक्ट है यानी कि मैनेजमेंट बिजनेस स्टडीज़, तो उसके लिए जो क्वालिफिकेशन है bachelor degree with master degree होना चाहिए आपका बिजनेस स्टडी एडमिनिस्ट्रेटर में या फिर पीजीडीएम में या फिर सीए में, आईसीडब्ल्यूए में या फिर एमकॉम होना चाहिए फ्रेंड्स। और मास्टर डिग्री के बाद आपका फ्रेंड्स बिजनेस में टू इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप इसके लिए वैलिड होंगे। और फ्रेंड्स उसके बाद बता दें कि इसके साथ साथ आपका नेट भी क्वालिफाइड होना चाहिए, यूजीसी नेट। और बता दें जो आपका जो पीएचडी डिग्री होना चाहिए या फिर जब जो आपने पीएचडी भी किया है नेट या फिर पीएचडी भी किया है, नेट नहीं किया है, तो फ्रेंड्स पीएचडी भी वैलिड होगा। और इसमें भी दिया जो पीएचडी के साथ नेट भी क्वालिफाइड है तो उनमें छूट मिलेगी। और फ्रेंड्स जो आपका पीएचडी होना चाहिए वो सेम ही कि रेगुलर मोड में इसका वही जो सेम दिया है सो सेम प्रोसेस। तो चलिए हम नेक्स्ट सब्जेक्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट सब्जेक्ट है जो कि इंजीनियरिंग है। तो फ्रेंड्स इंजीनियरिंग में आपका बीई या फिर बीटेक या फिर बीएस या फिर ई एम टेक एम एस, इनमें से कोई एक होना चाहिए, कोई एक डिग्री, तो आप इसके लिए वैलिड हैं। इसका फ्रेंड्स सेवन पॉइंट स्केल दिया है, इसको देख लेना। और कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन दिया है, इसमें पढ़ लेना क्योंकि ये इम्पोर्टेंट होते हैं। दे और इसमें दिया है फ्रेंड्स फाइव परसेंट की रिलैक्सेशन मिलेगी, यानी कि जो S C S T O B C आते हैं रिजर्व कैटेगरी के तो उनको मिलेगी। और फ्रेंड्स इसमें जो कुछ इम्पोर्टेंट है चलिए उसको देखते हैं। जैसे कि एप्लीकेशन जो मोड ऑफ पेमेंट दिया है, जैसे कि एप्लीकेशन फॉर्म की जो फीस है फ्रेंड्स वो E W S U R O B C applicants के लिए पच्चीस सौ है और वहीं S C S T applicants के लिए एक हज़ार है। और जो पी डब्ल्यू कैटेगरी के हैं या फिर वोमेन हैं तो उनकी कोई फीस नहीं है फ्रेंड्स, उनको छूट है। और फ्रेंड्स जो आपको फीस को आपने पेमेंट कर दिया तो फिर दोबारा वापस नहीं होगा। और जो पेमेंट करने का तरीका है वो क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग के द्वारा आप कर सकते हैं फ्रेंड्स। और यदि एप्लीकेशन को फ्रेंड्स यदि आपने एप्लीकेशन को डाल दिया, फिल कर दिया और पेमेंट नहीं किया तो वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स जो आपका payment should be made for each applicant separately, यानी कि यदि आपने एक सब एक से अधिक सब्जेक्ट में के लिए अप्लाई किया है तो फ्रेंड्स उसका अलग अलग पेमेंट बनेगा अलग अलग सब्जेक्ट के लिए। और फ्रेंड्स जो इसकी हेल्पलाइन डिटेल्स दिया है, यानी कि आप किसी भी क्वेरी के लिए तो यहाँ से ईमेल कर सकते हैं फ्रेंड्स, या फिर ये ईमेल दिया है या फिर इस नंबर से आप कांटेक्ट कर सकते हैं किसी भी प्रॉब्लम के लिए। और फ्रेंड्स यहाँ देखिए फोर्टी नाइन में एक मेन पॉइंट दिया है, जिसमें दिया है कि फ्रेंड्स जो ऑनलाइन एप्लीकेशन की हार्ड कॉपी है फ्रेंड्स, तो दिया है कि हार्ड कॉपी के साथ जो सभी अनुलग्नकों को यानी कि इनक्लोजर्स जैसे कि टेस्टिमोनियल है, सर्टिफिकेट्स है, पब्लिकेशंस है आदि की स्वप्रमाणित प्रतियों यानी कॉपीज के साथ एक लिफाफे में में विभाग असिस्ट विभाग में ASSISTANT PROFESSOR के पद के लिए आवेदन लिखकर भेजना होगा, तभी आपका ये वैलिड माना जाएगा। तो फ्रेंड्स आज की इतनी थी इन्फॉर्मेशन। यदि आपको मेरी क्लास अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.